एक्सपिरिंशन लर्निंग इन इस सेल इस तो प्रजेस्ट नूवर्स अक्टिविटी रहे हैं यह विश्वास का नियोता है आपका सोना कहीं से भी खरीदा गया हो आपके पुराने सोने का सबसे अच्छा मूल जहां मिले इस सफर पर हम और आप हर कदम साथ चलेंगे यह तनिश्ट का नियोता है यह ताटा का भरोसा है नमस्कार, आप दीपत हदानी, वर्क बाइस प्रिंसिपल अट सेंट सीविन सीनर सेक्टरी स्कूल अजमेर मेरे ख्याल से जो एनिपी 2020 का जो ख्रियानवन हम सब कोशिश कर रहे हैं और सीविन अजमेर पुरे प्रयास के साथ कोशिश कर रहा है कि हम एनिपी को लागू कर पाएं आज का जो टॉपिक था लर्निंग आउटकम्स और पेड़गोजी ये भी उस मिशन के अंतरगती आता है पार्टिसिपेंट्स ने बहुत उत्साह दिखाया और उस उत्साह को और बढ़ा दिया हमारे सीवी हेड अनिलकुमार जैन जी के और टेज बर्मा जी के प्रेजन्स ने कारिकरम के शुरुआत में वो यहां पे उपस थे थे 60 पार्टिसिपेंट्स और आजस्थान से पार्टिसिपेट किये स्कूल में पहनी बार आई और मैं इसके स्टेट अव द आर्ट इंफ्रस्टाफिर से बहुत इंप्रेज्ड हूँ एक बहुत प्लोज निट टीम ओफ टीचर्स है बहुत इंटराक्टिव टीचर्स थे On the whole, वरक्शोप बहुत सक्सेस्फुल रहा और मेरी शुख कामना है स्कूल के साथ और सारे प्रतिभाण्यों के साथ धन्यवाद नमस्कार, मैं सुजाता तातियर हूँ, कोटा से आई हूँ और Spring Days Children's School से रटार्ट पिंसपल और प्रेजिट एडवाईजर हूँ आज जो वरक्शोप करने आया हूँ है हम लर्निंग आटकम्स और प्रेजिट पहुत अच्छा है क्योंकि इसकी आज की तारिक में बहुत जरूरत है that teachers know what they have to do in the classrooms and how we can attain all the aims and requirements of NAP and it was such a good experience coming here going around the school इतना अच्छे से सब्चीतम मुझे व्यवस्थित मिली and the opportunities given to the students through so many labs was really amazing thank you hello everyone I am Hanuprita Pant the principal from Delhi Walpavri School Ajme today we organized our teachers training program which was done with collaboration with CBSE the center of excellence head Mr Anir Kumar Jain he was himself present for the training and we are two very worthy resource person whom the CBSE has sent one from quota and one was the vice principal from Saint Stephen school who were not only able to engage the candidate the the people the teachers who are attended today's training but it was quite interactive and everybody gained a lot well the topic was very relevant learning outcomes and teaching pedagogies and I'm sure it was a wonderful experience for everyone who attended I would like to thanks once again CBSE and we will continue in this journey of training our teachers thank you very much